जिलादिकारी शिबकान दुबेली द्वारा आज सरकिट हाउस इस्तिसवागार में मेरी माटी मेरा देश कारकरम की बारीकी को समझाया गया जिसमें 9 अगस्त से 15 अगस्त तक मनाये जाने वाले भारत सरकार के बहुती मैत्वकांग्शी कारकरम जिलादिकारी ने कहा कि इस कारकरम में पिरते ग्राम पंचायत के वीर शहीदों के नाम सोतनता सेनानियों के नाम युद्व में शहीद हुए PCS पलिस के नाम अंकित होंगे वहाँ पर एकत्र होकर देश के सहीदों को बंदन करते हुए पंच प्रन लेंगे शपत के कारकरम होंगे समस्ते ग्रामों से मिट्टी के 15 इंच के कलश में जिसे तरंगे के रंग में रंगे हुए कलश जिसमें ग्राम के अमरस सरोबर या तलाव की मिट्टी होगी उसे पूरी भब्विता के साथ कलश यातरा निकालते हुए ले जाये जाएगा प्रियास करें उक्त कलश यातर की अगुबाई करने वाले लोग एक ही रंगे बस अजहरन करें इसके साथ ही उस पर अशोक चक्र भी ना बनाये जाए उक्त कलशों को एकत्रित कर विकास खंड को भेजा जाएगा मिट्टी को विकास खंड के जनपत फिर जनपत से दो कलश में मिट्टी लखनो वदिली में आयोजित कारकरम में भेजी जाएगी ये सबी कारकरम अलग-अलग तिथियों में 9 अगस से 15 अगस तक बिविद कारकरम भबिता के साथ आयोजित होंगे पृतिक ग्राम पंचायत में 52 ब्रक्ष लगाए जाएंगे पृतिक ग्राम पंचायत में सुतन तक संग्राम में अपने प्राणों की आहोती देने वाले या जल सेना वायू सेना या थल सेना में अमर शहीदों को याद में एक मुठी मिट्टी के पंच प्राण लेते हुए उ इसमें यात्रा का भी आयोजन हो। उन्होंने कहा कि 15 अगस्त को इसका भव्य कारकरम जनपत इस्तर पर होगा। इसमें सभी जनफिर्तिनीधी भी प्रतिभाग करेंगे। उन्होंने कहा कि अधिक से अधिक लोगों को कारकरम से जोड़ा जाए। बुजर्ग महिलाओं, बच अधिकारी के साथ इस कारकरम को आईजित कराएं। ये कारकरम देश की अजादी के अमरत महुसब और भी शहीदों की कुर्बानी को याद दिलाता है। इस अफसर पर नवनियुक्त उप जिलादिकारी गण, परियोजना निदेशक्र DRDA श्री तेजवन्त सिंग, डी सी मन् जिला पंचायत राज अधिकारी, समस्त खंड बिकास अधिकारी, समस्त ग्राम सचिप सहित समंदित अधिकारी उपसित रहे।